Hello students, study medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा bihar bsc nursing का इस साल का कट ऑफ क्या रहने वाला है, मतलब कितने रैंक तक आपको काउंसलिंग करवानी चाहिए, प्लस आपको मैं ये भी बताऊंगा कि कितने रैंक तक आपको सीट मिल सकती है, पूरी जानकारी दूंगा। तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा और आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, Bceceb में बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, बीएससी नर्सिंग होते हैं, बी फार्मा होते हैं, एग्रीकल्चर होते हैं। तो वो कौन सा कोर्स किनको मिलेगी ये डिपेंड करेगा आपका रैंक, ओके। मतलब सबसे ज़्यादा डिमांडेड जो कोर्स होगा उसको सबसे कम रैंक वाले को मिलेगा और सबसे कम डिमांडेड वाले को ज़्यादा रैंक वाले को मिलेगा। यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब आपका रैंक डिसाइड करेगा आपका कौन सा कोर्स मिलेगा। अगर आप चाहते हो कि बीएससी नर्सिंग करें और आपका रैंक ज़्यादा है तो फिर आपके चाहने से वो नहीं मिलेगा। आपके रैंक का जो कट ऑफ होगा वो जब तक क्वालिफाइड नहीं होगा तब तक आपको वो कोर्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। तो काउंसलिंग इसीलिए होता है। काउंसलिंग में क्या करना पड़ता है, आपको सारे कोर्स को अरेंज करना पड़ता है, कॉलेजेस के नाम फिल करने पड़ते हैं और काउंसलिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। अगर उसमें आप गड़बड़ी करते हो तो आपका मार्क्स ज़्यादा होने के बावजूद, आपका रैंक कम होने के बावजूद भी जो आपको मिलना चाहिए, काउंसलिंग की गड़बड़ी की वजह से आपका वो मिस हो जाता है। तो काउंसलिंग को अच्छे से करना है, सोच समझ के करना है और हड़बड़ी में नहीं करना, ओके। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि अगर आप कोई भी कोर्स के लिए अगर आप प्रेफर कर रहे हो, मान लो कि आपका रैंक कुछ है और अगर आप मेंशन नहीं कर रहे हो कि मुझे यही कोर्स चाहिए, तो मैं उसका कटअप बता सकता हूँ। अगर आप बोलोगे सर मुझे बीएससी नर्सिंग ही चाहिए, कितना रैंक तक होना चाहिए, तो ये कोई भी नहीं बता सकता, ठीक है। मैं आपको एक सेफ कटअप बताऊंगा कि कितना रैंक तक आपको कोई ना कोई कोर्सेज मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर जो जनरल कैंडिडेट होते हैं, you are candidate, उनको मैं आपको बता दूं कि अगर आपका रैंक 4800 तक रैंक आ रहा है, ठीक है, 4800 तक अगर आपका रैंक आ रहा है तो कोई ना कोई कोर्स आपको कंफर्म मिलेगा, ओके। ऐसा नहीं है कि बीएससी नर्सिंग ही मिलेगा, क्योंकि आपको पता होगा बीएससी नर्सिंग ज़्यादा डिमांडेड होता है। अब यहाँ पे 4800 बोलने का मतलब है 1 से 4800 रैंक, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, एक को तो कंफर्म बीएससी नर्सिंग मिलेगा, एक से जितना आगे जाएगा 50 60 70 उन लोगों को बीएससी नर्सिंग मिल जाएगा, लेकिन जैसे जैसे 4000 के प्लस जाएगा उसको फिर अलग कोर्सेज मिलेंगे, ठीक है। तो वो वेरी करता है कट ऑफ के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर 4800 तक अगर आपका कट ऑफ है तो कोई ना कोई कोर्स कंफर्म मिल जाएगा, ओके, कंफर्म मिलेगा, इसके लिए कोई टेंशन नहीं है। चलिए अब मैं आपको ओबीसी की बता देता हूँ। ओबीसी में आता है पहला बीसी, तो बीसी का कितना रैंक होना चाहिए, बीसी में 1600 अगर आपका रैंक है तो कंफर्म कोई ना कोई कोर्स मिल जाएगा, ठीक है, कंफर्म है, ओके। ईबीसी का बात करते हैं, तो ईबीसी में अगर सेफ कटअप की बात किया जाए तो वो आपका हो जाएगा 1000। अगर इतना आपका रैंक आ रहा है तो आपको कंफर्म कोई ना कोई कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं एससी का।
तो एससी का कितना जाने वाला है? तो एससी का अगर आप मान के चलो 580 रैंक तक अगर आपका है तो एससी में आपको मिल जाएगा कोई ना कोई सीट, ठीक है। अब एसटी का देख लेते हैं। तो एसटी का ये जाने वाला है, आप मान के चलो 45 तक आपका ये जाने वाला है, ओके। चलिए एसटी का हो गया। ईडब्ल्यूएस का देख लेते हैं। ईडब्ल्यूएस का अगर आपका रैंक है ना 700 तक, तो आपको पक्का कोई ना कोई सीट मिल जाएगा, ओके। और एक और कैटेगरी होता है आरसीजी, है ना, आरसीजी एक होता है, तो इसमें भी अगर आप मान के चलो तो थर्टीन हंड्रेड प्लस तक अगर आपका ये रैंक आ रहा है, थर्टीन हंड्रेड तक रैंक आ रहा है, तो आपको मिलने के चांसेस है। ये मैं आपको सेफ बता रहा हूँ, रैंक वाइज कट ऑफ इतना अगर आपका है तो कंफर्म आपको सीट मिल जाएगा, ओके। अब मैं आपको बताता हूँ कि कितने रैंक वाले को काउंसलिंग करवानी चाहिए और कितने वालों को नहीं करवानी चाहिए। ये कमेंट हमारे पास बहुत ज़्यादा आ रहा है स्टूडेंट्स का कि सर मेरा इतना रैंक है, क्या मुझे काउंसलिंग करवानी चाहिए? तो सबसे पहले मैं आपके दिमाग से निकाल दूँ, रैंक आपका कितना भी हो, रैंक अगर आपका टेन थाउजेंड भी है ना, रैंक अगर आपका टेन थाउजेंड भी है तो भी आपको काउंसलिंग करवानी चाहिए। पहली बात आप ये नोट डाउन कर लो कि आपका रैंक कितना भी हो, काउंसलिंग आपको करवानी चाहिए। अगर आप काउंसलिंग कराते हो तो आपको चांसेस होती है कि अगर ज़्यादा भी रैंक है तो भी आपको चांस होती है कहीं ना कहीं कॉलेज, कहीं ना कहीं सीट अलॉट होने की। और अगर आप काउंसलिंग ही नहीं करवाते हो और अगर आप डिज़र्व भी करते हो तो भी आपको सीट नहीं मिलेगी। इसलिए काउंसलिंग कराना बहुत ज़रूरी है। काउंसलिंग मतलब पार्टिसिपेट, अगर पार्टिसिपेट ही नहीं करोगे, अगर बाद में पता चला कि बहुत सारे लोग दस हज़ार वाले रैंक वाले जो काउंसलिंग कराए ही नहीं और इसके बहुत पहले वाले लोग काउंसलिंग के दौरान अपना सीट को गिव अप कर दिए हैं, तो वो किसको मिलेगा? पीछे जाके जाते दस हज़ार वाले को ही नहीं मिलेगा, और दस हज़ार वाले ने काउंसलिंग कराया ही नहीं था तो वो सीट चला गया ग्यारह हज़ार वाले को। और जब ग्यारह हज़ार वाले को मिलेगा तब आपको लगेगा बुरा कि मेरा दस हज़ार था मुझे नहीं मिला। तो क्यों ना मिले, वो उन्होंने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था इसलिए उसको मिला। इसलिए सभी को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना, जब एग्ज़ाम दियो, जब इतना दिन आप वेट किए तो काउंसलिंग भी कर लो, ओके। और जैसे काउंसलिंग से रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आती है सबसे पहले आपको इस चैनल में मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो एक लाइक कर दीजिए, सभी के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।